Hello guys, welcome to your channel MBA Wallah। अब डर की क्या है बात जब MBA wallah है आपके साथ। आज की क्लास पे हम एक नया मॉड्यूल शुरू करने वाले हैं और ये मॉड्यूल होने वाला है आपके कैट के quant के लिए लास्ट मॉड्यूल। सबसे पहले आपने अरिथमेटिक और अलजेब्रा पढ़ा पैरेलली, फिर ज्योमेट्री और नंबर सिस्टम। अब लास्ट मॉड्यूल में आपको मिलेगा दोनों का तड़का, यानी कि राहुल सर और विनीत सर, करण अर्जुन की जोड़ी आपको पढ़ाएगी आपका last module, that is modern math, right. अब सर ये modern maths क्या है, इसमें हम क्या क्या पढ़ते हैं? modern maths में गाइस आप लोग पढ़ने वाले हो overlapping sets, right. Overlapping sets ये आपको पढ़ाऊंगा मैं, परमुटेशन कॉम्बिनेशन एंड प्रोबेबिलिटी, ये वाला हिस्सा आपको पढ़ाएंगे आपके अर्जुन यानी कि आपके राहुल सर, राइट। तो मैं यहां लिख देता हूं for future classes and future reference, right. और इधर जो ये वाला पार्ट है आपका स्टैटिस्टिक्स एंड सीरीज, ये लेंगे आपके विनीत सर, राइट। तो ये नंबर सिस्टम के बाद आपको यहाँ पे मिलेंगे, जिनको आप करण के नाम से भी जानते हो, राइट। कहानी को करते हैं शुरू और आगे बढ़ाते हैं इस रेवोल्यूशन को, जिसमें हमने ठाना था कि आपका एक एक बेसिक फाउंडेशन को हम लोग क्लियर कर देंगे। और अगर आपके मन में कोई भी वहम, कोई भी डर, कोई भी मलाल है कि यार आपसे कैट का quant नहीं हो सकता, तो वो निकल जाएगा। बचपन में मैथ्स खराब थी, टेंथ के बाद मैथ्स छोड़ दी थी, बहुत टाइम से मैथ्स को हाथ नहीं लगाया है, ये सब बातें अब पुरानी हो गई क्योंकि हमने सारा बेसिक फाउंडेशन इस यूट्यूब सीरीज में कवर कर दिया है। तो आज का दिन है हमारा Sets को लेके, overlapping sets पढ़ेंगे, Venn Diagram की बात करेंगे और कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे ताकि आपका हाथ थोड़ा सा सेट हो जाए। आपने बस एक ही काम करना है कि जब भी प्रैक्टिस क्वेश्चन आए तो वीडियो को पॉज करना और एक लाइव ऑफलाइन क्लास की तरह उस वीडियो को आराम से पॉज करके उस क्वेश्चन को सॉल्व करना। जब वो हो जाए तो आगे बढ़ना, ठीक है। सीधा सीधा क्वेश्चन देख के सॉल्यूशन मत देखना, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। A little bit about myself. So I am your quant expert. I am from IIT Roorkee and CAT 99.85 percentile in quant. तो आगे बढ़ते हैं। अब आप काफी जानते हो ये सब बातें। बात करते हैं एक सेट की। तो गाइस एक सेट क्या होता है? सेट होता है ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स। ये तो डेफिनेशन है किताब, ये तो आप देख लोगे, well defined collection of objects. अभी आप बेसिक समझो एकदम। तो सेट होता है एक ग्रुप ऑफ एलिमेंट, ठीक है सर। हम इसको ऐसे डिनोट करते हैं, कैपिटल लेटर डाला, इक्वल्स टू डाला और फिर आपने यहाँ पर डाल दिए ब्रैकेट। अब यहाँ पे आप लिखोगे सेट के एलिमेंट्स, एक एक चीज का मीनिंग है। आप यही वाला ब्रैकेट लगाओगे, पैरेंथेसिस वाला, राइट। अब मैं लेते हैं, मैंने आपसे कहा कि फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर्स, तो फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर जो है वो हो गए two, three, five, seven and eleven. तो ये एक सेट हो गया, ये एक सेट हो गया फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर्स का। अब ये वेल डिफाइंड है। सर वेल डिफाइंड का मतलब क्या है, ध्यान से सुनना बेटा गौर से।
ऐसी चीज जो आपके लिए भी सेम है और मेरे लिए भी सेम है और पूरे यूनिवर्स के लिए सेम है, ये है वेल डिफाइंड, जो सबके लिए सेम है, राइट। जो मैं पांच प्राइम नंबर बोलूंगा वही पांच प्राइम नंबर आप बोलोगे अगर आपसे फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर्स बोला गया। ऐसा नहीं है कि कोई आदमी इसके अलावा और कुछ आंसर देगा, अगर वो दे रहा है तो उसको पता ही नहीं है पहले पांच प्राइम नंबर क्या है। जिसको ही पता है बोलेगा टू थ्री फाइव सेवन इलेवन। तो ये होता है एक वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट। तो सर वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट क्या नहीं होता, क्या चीज सेट नहीं होती? अगर आपसे बोला जाए आपके बेस्ट थ्री कलर्स, अगर मैंने आपसे बोला योर फेवरेट थ्री कलर्स, अब ये आंसर सबके लिए अलग अलग होगा। भाई कोई बोल सकता है रेड ब्लू ग्रीन और कोई बोल सकता है रेड ब्लू येलो। अब ये एक well defined set of objects नहीं है, आपका बेस्ट कुछ और है, मेरा बेस्ट कुछ और है। भाई मेरे फेवरेट सब्जेक्ट में मैथ्स आएगा, आपके हो सकता है फेवरेट सब्जेक्ट में मैथ्स ना आए, तो हम दोनों के अलग अलग Sets बन रहे हैं एक ही क्वेश्चन के। That means it's not a well defined object. तो ये तो कहानी हो गई what is a well defined object and well defined objects are set. अब देखो एक चीज का याद रखो कि अगर आपका ऑर्डर बदलता है लिस्टेड एलिमेंट्स का तो उससे मैटर नहीं करता, सेट सेम रहेगा, चाहे एबीसी कर लो या बीएससी कर लो, फर्क नहीं पड़ता। अब आप सोचो कि एक बच्चा बोल रहा है कि मेरे फेवरेट तीन कलर है रेड ब्लू ग्रीन, एक आगे बोल रहा है मेरे फेवरेट तीन कलर है ब्लू ग्रीन रेड, एक बोल रहा है ग्रीन ब्लू रेड, बात तो एक ही है। आपने आज मेरे से पूछा आपके सर फेवरेट कलर क्या है, मैंने कहा रेड ब्लू ग्रीन। कल पूछा मैंने कहा सर ब्लू ग्रीन रेड, तो मेरे फेवरेट कलर थोड़ी बदले। तो सेट में एलिमेंट्स का अगर ऑर्डर बदल दो तो फर्क नहीं पड़ता, सेट सेम रहता है। ये एक और दूसरी बात हो गई, इसको लिख लो, ठीक। तो अभी तक आप सेट समझ चुके हो, समझ चुके हो कि सेट के ऑर्डर बदल दो तो फर्क नहीं पड़ता। ये सब बेसिक है, बता रहा हूं क्योंकि कल को मैं इन टर्म्स का यूज कर सकता हूं। हाँ, कैट में या ओमेट्स में डायरेक्ट सवाल नहीं आने वाला, बताओ ये सेट है कि नहीं, बताओ ये दोनों सेम सेट है कि अलग सेट है, पर मीनिंग बताना चाहिए, तभी तो फाउंडेशन क्लासेस हैं और आप इनको एंजॉय भी कर रहे हो, राइट। हार्ट लगा के जाते हो, बहुत अच्छा लगता है आपका प्यार देख के, पता चलता है कि जिस रेवोल्यूशन को हमने स्टार्ट किया था वो बच्चे फॉलो कर रहे हैं और ये रेवोल्यूशन क्रांति लाएगी। कौन सी क्रांति? सब जेल में नहीं जाने वाले हम। आपके अंदर का जो डर होता है ना एक बच्चे का, यार मैथ्स के चक्कर में जो आप एमबीए करने नहीं जा रहे हो, वो हट जाएगा, ठीक है। Now what is a subset? If all the elements of a set S are elements of a set T, then S is a subset. Sir अंग्रेजी हमको समझ नहीं आती, आप एग्जाम्पल देके हिंदी में आराम से समझाओ। देखो बेटा, मान लेते हैं मैंने कहा एक सेट है, राइट। ए सेट में हमने रख दिए सारे के सारे प्राइम नंबर्स टू थ्री फाइव सेवन इलेवन थर्टीन सेवनटीन नाइनटीन, चलते जा रहे हैं, डॉट डॉट डॉट, मतलब इनफाइनाइट। अब ये होता है आपका इनफाइनाइट, अभी आपका सेट होता है, ये आपका इनफाइनाइट सेट होता है, राइट, क्योंकि इसमें एलिमेंट्स ही खत्म नहीं हो रहे, ये चलते रहेगा। तो एक फाइनाइट सेट होता है कि इनफाइनाइट सेट होता है। अब ये इनफाइनाइट सेट है, मैंने बोल दिया प्राइम नंबर्स, प्राइम नंबर्स का अंत है नहीं, इनफाइनाइट सेट हो गया, तो वो भी सीख लिया साथ साथ, है ना। अब मैंने एक सेट बनाया बी, अब बी में मैं ले रहा हूं कुछ प्राइम नंबर, मान लेते हैं मैंने कहा बी में मैं ले रहा हूं सिंगल डिजिट प्राइम नंबर, तो इसमें क्या आ गया टू थ्री फाइव सेवन। अब बी में कोई भी एलिमेंट ऐसा है जो ए से बाहर है? नहीं सर, टू ए में है, थ्री ए में है, फाइव ए में है, सेवन ए में है। तो अगर बी का एक एक एलिमेंट ए के अंदर हो गया तो यही होता है सबसेट, और हम बोल सकते हैं B is the subset of A, ये है साइन। अब मान लेते हैं कल को आप एक सेट ले आओ सी, और सी में आप डाल दो वन टू थ्री फोर फाइव। अब ये गड़बड़ है बेटा, क्या गड़बड़ है बेटा बताओ इसमें? सर टू थ्री फाइव तो सही है, पर ये क्या बला हुई यहाँ पे? सर टू थ्री फाइव तो सही है, पर ये वन और फोर कहां से आया? वन और फोर तो ए में है ही नहीं। तो बेटा हम कह सकते हैं जो सी है वो ए का सबसेट नहीं है। तो ये सिंबल होता है सबसेट का, ये होता है not the subset. Symbol clear होने चाहिए, कैट में सिंबल्स अचानक से आ जाएंगे, आप कंफ्यूज हो जाओगे वहां पे, ठीक है। तो सेट सिलेबस में है, बिल्कुल है, और बेसिक टर्म्स आनी चाहिए। अभी क्यों बता रहा हूं, क्योंकि काफी सारे बच्चे जो इस वीडियो पे है उन्होंने टेंथ के बाद मैथ्स छोड़ दी थी और ये इलेवेंथ का टॉपिक होता है सीबीएसई में, तो हमने तो सबको कैटर करना है, इसलिए फाउंडेशन फ्री में आपके लिए यूट्यूब पे लेके आए। बेटा पढ़ाई करो, सीखो, है ना, पुराने पाप धो लो। तो सेट और सबसेट की कहानी हो गई है। इस सिंबल का मतलब होता है सेट है, राइट, सबसेट है सॉरी, और इस सिंबल का मतलब होता है कि सबसेट नहीं है, ठीक है। चलो तो सेट समझ गए, सबसेट समझ गए, आगे बढ़ते हैं। यूनियन और इंटरसेक्शन, ये दो और सिंबल है, इनको आप सबसे ज्यादा देखोगे, हर फॉर्मूले में ये सिंबल आएंगे, ठीक है। देखो यूनियन जो होता है इसको हम बनाते हैं ऐसे यू, और इंटरसेक्शन जो होता है इसको हम बनाते हैं उल्टा यू, इसका मतलब होता है क्या, यूनियन, और इसका मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन। बेटा पॉज करके अपने हिसाब से लिख लिख के अपनी स्पीड से देखना, लगे तो फास्ट कर लेना आता है तो, और अगर नहीं आता तो आराम से पॉज करके नोट्स बनाते बनाते चलना। यूनियन का मतलब होता है और, यूनियन का मतलब क्या होता है और, और इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है एंड। तो यूनियन का मतलब होता है आपका और, इसका मतलब होता है आपके पास एंड, राइट। तो अगर मैं बोलता हूं ए यूनियन बी, इसका मतलब होता है ए और बी, मतलब वो एलिमेंट जो या तो ए में आ जाए जो या तो बी में आ जाए, राइट। आइदर ए और बी वाली कहानी है, किसी में भी होगा तो चलेगा। इसका अगर मैं बोलूं आपको ऐसा ए इंटरसेक्शन बी, इसका मतलब होता है ए एंड बी, इसका मतलब मुझे वो एलिमेंट चाहिए जो ए में भी हो और बी में भी हो। एग्जाम्पल समझते हैं, मान लेते हैं मैंने कहा अगर ए सेट आपका ऐसा है, लेट अस से यहां पे लिख लेते हैं, ए सेट आपका वन टू थ्री राइट फाइव, और बी सेट अपन मान लेते हैं ऐसा टू फोर सिक्स।
राइट। सिक्स को थोड़ा सा सही कर देते हैं बेटा आपके लिए, नोट्स अच्छे पहुंचेंगे, एक एक बच्चा खुश होना चाहिए। ये हो गया वन टू थ्री फाइव और टू फोर सिक्स। अब अगर आप ए यूनियन बी की बात करोगे तो मुझे वो लोग चाहिए जो या तो ए में हो या तो बी में हो या दोनों में हो, चलेगा। तो बेटा क्या क्या आ जाएगा अपने पास, one two three four five six, one two three four five six, ये हो गया आपका यूनियन। इसमें वो सारे एलिमेंट है जो या तो ए में थे या बी में थे। हाँ, अगर दोनों में आ गए तो दो दो बार मत लिखने लग जाना, डजेंट मैटर, टू दोनों में एक ही बार लिखा जाएगा, टू थोड़ी दो हो जाएंगे, राइट। तो आइदर ए और बी, इसको हम लिखेंगे ए यूनियन बी। अगली बार मैं नहीं बताऊंगा और, अभी समझ लो कि यूनियन मतलब और, ठीक। इंटरसेक्शन की बात हुई तो मतलब हमें चाहिए कॉमन वाले, ए एंड बी मतलब कॉमन वाले एलिमेंट्स, हिंदी में बोले तो कॉमन वाले एलिमेंट्स, ठीक। अब देखो कॉमन कौन है, क्या वन दोनों में नहीं है, क्या टू दोनों में है, क्या थ्री दोनों में नहीं है, फाइव दोनों में नहीं है, कौन है कॉमन? सिर्फ और सिर्फ टू। तो ये आ गया आपके पास टू, तो ये हो गया आपका इंटरसेक्शन। कहानी क्लियर हो गई, कहानी क्लियर हो गई। यूनियन मतलब हो गया और, इंटरसेक्शन मतलब हो गया एंड, यूनियन मतलब आपके जो ए में हो या बी में हो या दोनों में हो, एंड मतलब आपके दोनों में होने चाहिए तभी लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। क्लियर? यहां तक वो बेसिक टर्म्स टर्मिनोलॉजीज हैं जो कि एक इलेवेंथ क्लास के बच्चे को आती है, उसने Sets पढ़ रखा है, ठीक। अब आपको भी आती है, आप किसी भी कोचिंग में चले जाओ, कहीं भी प्रिपेयर करना शुरू कर लो, किसी भी मेंटर के नीचे प्रिपेयर करना कर लो, वो आपको इतना बेसिक नहीं बताता। और क्लास के बीच में वो गलत नहीं है, वो क्लास के बीच में कैसे इतनी सारी डिटेल बताने लग जाए, और गलत आप भी नहीं हो। अब आपने नहीं पढ़ा, आपके लिए बहुत नया है, इसलिए ये फाउंडेशन सीरीज है, तो इसलिए इसको देखना बहुत जरूरी है। ये सिर्फ और सिर्फ आपके भले के लिए किया जा रहा है और सिर्फ और सिर्फ आपका जो डर है ना उसको निकालने के लिए किया जा रहा है। तो उस डर को निकाल के दिमाग से साइड फेंकते हैं और याद रखते हैं कि हम कुछ भी फोड़ सकते हैं, बस हमारी लगन सच्ची होनी चाहिए, हमारी मेहनत सच्ची होनी चाहिए, रास्ता हम दिखाएंगे, ठीक। तो ये रहा यूनियन और इंटरसेक्शन। अब हम आगे बढ़ते हैं। कभी-कभी कैट कुछ ऐसे सिंबल्स यूज करता है जो कि एक्चुअल सेट थ्योरी में नहीं है, वो खुद डिफाइन करके देगा आपको। फिर ये मत सोचना कि सर उस सिंबल का मीनिंग नहीं पता था तो हम कर नहीं पाए। अब ये cat 2018 स्लॉट 2 का सवाल है। सर इतनी जल्दी कैट का सवाल, अरे बेटा कैट चिंदी एग्जाम है, डर आप रहे हो। अब देखना, उसने एक नया सिंबल क्रिएट किया, उसने इस सिंबल को बोला डेल्टा, और उसने इसका डेफिनेशन भी खुद दिया। बोला for two sets A and B let A delta B denote the set of elements which belong to A और बी बट not both. कह रहा है या तो ए में हो या तो बी में हो, पर दोनों में नहीं होना चाहिए। तो ए डेल्टा बी में वो एलिमेंट आएगा जो या ए में हो या बी में, पर दोनों में हो गया तो हम उसको हटा देंगे, ठीक है। फिर कह रहा है कि उसने सारे सेट दे दिया आपको, पी भी दे दिया, क्यू भी दे दिया, आर भी दे दिया, एस भी दे दिया, और कह रहा है नंबर ऑफ एलिमेंट्स बताने हैं आपको इस कहानी में।
अब बेटे डरने की कोई बात नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ आपको ना बेवकूफ बना रहा है क्वेश्चन बड़ा दिखा के। अब जिसको सेट नहीं भी आता था वो भी ये क्वेश्चन कर सकता था अगर वो इंग्लिश में इस सेट को आसानी से पढ़े और समझे। ये निकालना है। अब बात करते हैं पी डेल्टा क्यू की। सबसे पहले अपन निकालते हैं पी डेल्टा क्यू, ठीक है। पॉज करें, खुद से ट्राई करो। पी डेल्टा क्यू निकालते हैं। अब पी डेल्टा क्यू का मतलब क्या है? पी डेल्टा क्यू का मतलब है वो एलिमेंट्स, ठीक है, for sets A and B, A delta B कैसे डिफाइन है, वो elements which belong to A में हो या बी में हो, पर दोनों में नहीं होने चाहिए। तो पी में क्या एलिमेंट्स है देखते हैं, यहां लिख लेते हैं। पी के जो हमारे एलिमेंट्स है वो है वन टू थ्री फोर, और क्यू के क्या एलिमेंट्स है वो यहाँ लिख लेते हैं। क्यू के एलिमेंट्स है आपके पास टू थ्री फाइव और सिक्स। अब आप मेरे को बताओ कि पी डेल्टा क्यू में क्यों आएगा? क्या वन पी में है, क्यू में है क्या? नहीं। तो वन एक ऐसा एलिमेंट है जो पी में है पर क्यू में नहीं है, तो ये तो हमको लेना है, क्योंकि उसने हमको यही बोला कि ऐसे एलिमेंट ले जो पी में है या फिर क्यू में है, पर दोनों में नहीं होने चाहिए। टू, टू तो नहीं ले सकता, क्यों नहीं ले सकता? क्योंकि टू पी में भी है और टू क्यू में भी है, तो इसको काट दो, कॉमन एलिमेंट्स काट दो। और कौन कौन है? थ्री, थ्री नहीं ले पाएंगे, दोनों में है। अब कोई भी कॉमन नहीं बचा, बात खत्म हो गई, तो बाकी सबको ले लो जो कॉमन नहीं है। तो वन फोर फाइव, समझ गए? तो हमको वो एलिमेंट्स लेने थे जो कॉमन नहीं है बेसिकली, that's it. यही तो कह रहा है जो पी में है या क्यू में है पर दोनों में नहीं होने चाहिए। आप फटाफट करेंगे, पहले वाले में टाइम लगाया समझाने में। दूसरा क्या निकालना अपने को? आर डेल्टा एस, तो आर डेल्टा एस निकालते हैं। अब बेटा क्वेश्चन सही हो जाएगा, ठीक है। आर और एस कौन कौन से एलिमेंट्स कॉमन है? वन तो है नहीं, टू थ्री फोर, ये नाइन सेम है, नाइन को काटो। क्या और कोई सेम है? और कोई सेम नहीं है, तो बाकी सब ले लो। फिर कौन कौन से आ गए? One two three four seven eight ten. P delta Q भी निकाल लिया, आर डेल्टा एस भी निकाल लिया। अब क्या करना है? अब आपने करना है इन दोनों का डेल्टा। देखो इसका इसके साथ डेल्टा करना है, यानी अब ये एक सेट हो चुका है। मान लेते हैं इसको नाम दे देते हैं हम एस और इसको दे देते हैं टी, राइट। तो अब क्या हो गया हमारे पास, ये हो चुका है एस, एस डेल्टा टी निकालना है। यानी जो प्रोसेस पी क्यू पे किया था, आर डेल्टा एस पे किया था, वही किस पे करना है, एस डेल्टा टी। चलो एस ले रखा है तो हम एक्स और वाई कर देते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो इसको मैं कर देता हूं यहां से चेंज करके एक्स डेल्टा वाई, और इधर भी जो नाम है वो मैं कर देता हूं चेंज और इसको कर देता हूं मैं एक्स और वाई। अब तो कर लो डायरेक्ट, इसी में खत्म हो जाएगा। तो वापस वही स्टेप यहाँ रिपीट करो। कुछ कॉमन नजर आ रहा है? हाँ सर आ रहा है। वन दोनों में उड़ जाएगा। और कुछ कॉमन नजर आ रहा है? यस सर आ रहा है। फोर दोनों में उड़ जाएगा। और कुछ कॉमन है? नहीं, बस उठा के डाल दो। हमें तो काउंट ही करना है ना। कितने हो गए बेटा?
सर टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव, सिक्स, सेवन, एट और टेन। अब क्योंकि समझ रहे हो इसलिए लिख रहा हूं, नहीं तो लिखता ही नहीं, डायरेक्ट कर लेता, यहीं गिन लेता, एक दो तीन चार पाँच छह सात और टिक लगाता। But for the first time you are doing, तो इसलिए आराम से। इतना सा सवाल था कैट का, कोई कैलकुलेशन नहीं, कुछ नहीं। तो वो छोटे छोटे सवाल मिलेंगे जिनको आप आसानी से जाके फोड़ आओगे, उनको ही तो ढूंढ के करना है हमने सबसे पहले। तो कहानी सिंपल सी, पी डेल्टा क्यू निकाल लो, फिर उसके बाद आर डेल्टा एस निकाल लो, इसको एक्स मान लो, इसको वाई, फिर इन दोनों पर डेल्टा लगा दो। अब ये डेल्टा क्या होता है, ये कैट ने खुद डिफाइन करके दे दिया, ठीक। यहाँ तक क्लियर। यूनियन समझ गए, इंटरसेक्शन समझ गए, सेट समझ गए, सबसेट समझ गए, ये भी समझ गए कि वो एक नया सिंबल खुद से ला सकता है। अगर यहाँ तक सेट हो गया तो एक बार मैं हट जाता हूँ, देख लो, पीछे का थोड़ा सा रिवाइज करो और फिर हम आगे चलते हैं और सीखते हैं एक नया concept, that is overlapping sets and Venn diagram, और एक्चुअल कहानी शुरू करते हैं। ये तो था बेसिक, ठीक है, जो आपको आना चाहिए, नहीं आता तो अब आ गया। यहाँ तक सेट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। मैं एक बार हट जाता हूँ स्क्रीन से, पीछे रिवाइज कर लो। चलो मैं मान के चल रहा हूँ आपने पॉज करके तसल्ली से लिख लिया और कंफर्टेबल हो गए। अब बात करते हैं हम अपने Venn diagram. Sir Venn diagram क्या है? Venn Diagram एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है Sets को बनाने की, जिसमें हम एक सेट को एक सर्कल से डिफाइन करते हैं और सर्कल के अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं वो सेट के अंदर के एलिमेंट्स बन जाते हैं। सर फायदा क्या है? ब्रैकेट में लिख तो रहे थे, अच्छा था बेटा, इससे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस जब आप उनको सॉल्व करने जाओगे तो बहुत आसान हो जाएंगे, तो इसलिए इसका बहुत महत्व है। हम क्वेश्चन करके देखेंगे, क्लियरिटी हो जाएगी, मजा आएगा फिर आपको, ठीक है। चलो देखते हैं फिर Venn diagram है क्या, ठीक। ये आगे आपका मान लेते हैं क्लास के स्टूडेंट्स, जैसे आप हो बहके बहके बच्चे, ठीक। मैंने मान लिया कि ये एक स्टूडेंट्स का सेट है, ठीक। अब मान लेते हैं हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स हैं जो क्रिकेट खेलते हैं, तो ये हो गए क्रिकेट वाले बच्चे, राइट। तो ये जो भी आदमी इसके अंदर होगा, राइट, इनको हम शेड कर देते हैं, एक काम करते हैं, तो जो भी आदमी इसके अंदर होगा वो क्रिकेट वाला माना जाएगा, यानी कि जो ये शेडेड रीजन है ये रिप्रेजेंट करता है क्रिकेट वाले बच्चे। अब बच्चे सिर्फ क्रिकेट नहीं खेल रहे, बच्चे तो खेल के शौकीन हैं, बच्चे मान लेते खेल रहे हैं हॉकी भी। अब मैंने कहा कि जो भी बच्चे इसके अंदर हैं जिनको हम ये ग्रीन से शेड कर रहे हैं, ये सब माने जाएंगे हॉकी वाले, तो ये सब हो गए आपके हॉकी वाले स्टूडेंट। अब देखो कुछ और रीजन्स भी आ गए, कुछ स्पेशल रीजन आ गए, ठीक। देखो एक है ये आउटर रीजन, ठीक। ये आउटर रीजन स्टूडेंट्स तो हैं क्योंकि ये स्टूडेंट्स वाले डब्बे के अंदर है, पर ना ही ये क्रिकेट खेल रहे हैं ना ही ये हॉकी खेल रहे हैं क्योंकि ये बाहर है। तो जो ये वाला बाहर वाला रीजन है, ये लोग कुछ नहीं खेल रहे, ये खेल रहे हैं नो गेम्स, तो ये रीजन हो गया आपका नो गेम्स, ये कुछ नहीं खेल रहे। अब जो ये वाला रीजन है, ये वाला रीजन अगर आप देखो, ये वाला दिख रहा है, ये यहां से लेके इतना रीजन अगर आप देखो तो ये लोग वो हैं जो सिर्फ और सिर्फ हॉकी खेल रहे हैं, और इधर वाले लोग जो है वो सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट खेल रहे हैं। मैं उसको भी शेड करता हूं आपके लिए। देखो जो ये वाली कहानी है, इधर वाली, ये सिर्फ और सिर्फ क्या खेल रही है, ये सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट खेल रही है। पर अगर अब आप देखोगे ये वाला रीजन, यहां पे हॉकी वाले भी आ गए और क्रिकेट वाले भी आ गए, व्हाइट लाइन भी चल रही है, हॉरिजॉन्टल ग्रीन लाइन भी चल रही है, क्रिकेट भी खेल रहे हैं, हॉकी भी खेल रहे हैं। अब आपको समझना है कि हम इन रीजन्स को टर्म कैसे कर सकते हैं, ठीक है, इन रीजन्स को टर्म कैसे कर सकते हैं और ये हेल्प कैसे करेगा क्वेश्चन सॉल्व करने में, ठीक। तो पहले तो बताओ कि ये रीजन क्लियर हो रहे हैं। एक है आपके नो गेम खेलने वाला रीजन, बाहर वाला, ये रीजन जो है वो सिर्फ हॉकी खेल रहा है, ये रीजन सिर्फ क्रिकेट खेल रहा है, और ये रीजन हॉकी भी खेल रहा है और क्रिकेट भी खेल रहा है। एक बार मैं हट रहा हूं, आराम से इस डायग्राम को इत्मीनान से देख लो, ठीक है, देख लिया। अब मैं इन टर्म्स को ना एक एक नाम दे देता हूं और हम इनको ना एक डिफाइन कर लेते हैं प्रॉपर एक नंबर से। मान लेते हैं हम इसको बोल रहे हैं वन रीजन, राइट, मान लेते हैं इसको हम बोल रहे हैं टू रीजन और इसको हम बोल रहे हैं थ्री रीजन, और ये हो गया आपका फोर रीजन, चार रीजन में बढ़ गया। अब अगर आप बात करोगे फर्स्ट रीजन की, ठीक है, तो फर्स्ट वाले जो लोग हैं ये सिर्फ क्रिकेट खेल रहे हैं, राइट। फर्स्ट वाले लोग सिर्फ ये वाला हिस्सा, पूरे की बात नहीं कर रहा, फर्स्ट वाले लोग सिर्फ क्रिकेट खेल रहे हैं, तो इनको हम बोल देते हैं ओनली क्रिकेट। तो अगर आपसे ओनली क्रिकेट बोले तो आपको सिर्फ फर्स्ट रीजन बताना है, और अगर आपसे बोले कि क्रिकेट कौन कौन खेल रहा है, आप क्रिकेट मतलब तो पूरा सर्कल हो गया, ये क्रिकेट तो खेल रहे हैं ना भाई, ऐसा थोड़ी बोलोगे कि टू वाले क्रिकेट नहीं खेल रहे, हाँ वो हॉकी भी साथ में खेलते हैं पर क्रिकेट तो खेलते हैं। तो अगर आपसे क्रिकेट पूछा जाए तो आप फर्स्ट एंड सेकंड दोनों बताओगे, करेक्ट। इसी तरीके से अगर आप समझ गए तो आप बताओ कि अगर आपसे बोला जाए ओनली हॉकी, अगर आपसे बोला जाए ओनली हॉकी तो आप कौन सा रीजन बताओगे? अब तो बेटा बहुत क्लियर हो गया होगा अगर आप ढंग से सुन रहे हो तो, और नहीं बता पा रहे तो फिर पीछे जाओ वापस इस स्लाइड से देखो। ओनली हॉकी मतलब थर्ड रीजन, क्योंकि सेकंड वाले लोग हॉकी तो खेलते हैं पर क्रिकेट भी खेलते हैं। हम बात कर रहे हैं ओनली हॉकी की। और हाँ, अगर आपसे कोई पूछ ले कि हॉकी कौन कौन खेल रहा है, तो हॉकी वाले रीजन को आप बोलोगे सेकंड भी है और थर्ड भी है। सेकंड वाले भी हॉकी खेलते हैं और थर्ड वाले भी हॉकी खेलते हैं। अब सवाल है कि सर ये फोर्थ वाले लोग क्या है, तो फोर्थ वाले हैं नो गेम्स। तो यानी कि अगर मैं बोलूं नाइदर हॉकी नॉर क्रिकेट, तो ये हो गया आपका फोर्थ रीजन। ठीक, तो ये तो हो गया भाई साहब रीजन डिफाइन। ठीक, ये हो गया कुछ नहीं खेल रहे, ये सिर्फ क्रिकेट खेल रहे हैं, ये क्रिकेट और हॉकी दोनों खेल रहे हैं, ये सिर्फ हॉकी खेल रहे हैं। अब अगर आप सेकंड रीजन को डिफाइन करना चाहो तो आप उसको भी डिफाइन कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? आप उसको डिफाइन कर सकते हो कुछ इस तरीके से। अगर मैं सेकंड रीजन को डिफाइन करना चाहूँ, सिंगल सिंगल सबको कर रहे हैं, तो सेकंड रीजन वो वाला है जो हॉकी भी खेल रहे हैं एंड क्रिकेट भी खेल रहे हैं। तो ये रीजन हो गया आपका hockey as well as, as well as नहीं बोलेंगे हम यहाँ पे, एंड बोलेंगे, क्योंकि अभी जब मैंने आपको Sets में सिखाया था तो हमने प्रॉपरली सिंबल्स डिफाइन किए थे, तो हमने वहां पे उल्टे यू को एंड बोला था। तो hockey and cricket second region. अब एक एक रीजन सिंगली डिफाइंड है। फर्स्ट, अब देखो सब लोग इंडिपेंडेंट डिफाइंड है। फर्स्ट कौन सा है? Only cricket. सेकंड कौन सा है? Hockey and cricket. Third कौन सा है? Only hockey. फोर्थ कौन सा है? नाइदर हॉकी नॉर क्रिकेट। कोई क्रिकेट बोल दे तो फर्स्ट एंड सेकंड, कोई हॉकी बोल दे तो second and third. Clear? Simple, बहुत बढ़िया। अब इन सबको हम Sets के फॉर्मेट में सिंबल से लिखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम हॉकी एंड क्रिकेट की। हॉकी को मान लेते हैं मैं एच से डिनोट कर रहा हूं। एंड का मतलब क्या होता था सर? एंड का मतलब होता था उल्टा यू। तो अब अगर मैं अगर आपसे एच इंटरसेक्शन सी बोलूं, यानी कि एच उल्टा you see बोलूं, तो आप समझ जाना मैं कौन से रीजन की बात कर रहा हूं, मैं सेकंड रीजन की बात कर रहा हूं। ये है Sets. अब हम इसको मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, सिंबल्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, इसलिए यूनियन इंटरसेक्शन सीखा था। तो एच इंटरसेक्शन सी क्या हो गया? सेकंड रीजन हो गया। अब अगर मैं आपसे बोलूं हॉकी, राइट, तो आप उसको डिनोट करोगे एच से। एच मतलब हॉकी, तो उसमें सिर्फ हॉकी वाले नहीं, अब मैंने ओनली हॉकी ओनली एच नहीं लिखा, मैंने एच लिखा। एच मतलब हॉकी, हॉकी मतलब टू बी और थ्री बी। इसी तरीके से सी मतलब क्रिकेट, तो यानी ये वाला हिस्सा है आपका सी, सी मतलब क्रिकेट, ओनली क्रिकेट नहीं क्रिकेट। मैंने लिखा है सी, ओनली सी नहीं लिखा, सी मतलब क्रिकेट, क्रिकेट मतलब first as well as second. अब ये सब तो डिफाइन हो गए। सर अब फोर्थ और फर्स्ट और थर्ड को आप कैसे लिखोगे सिंबॉलिकली, अब समझते हैं बेटा। देखो अगर हम बोलते हैं ए, इसका मतलब होता है एलिमेंट्स ऑफ ए। अब अगर हम बोलते हैं ए डैश, इसका मतलब होता है not a, इसका मतलब होता है not a, मतलब सारे एलिमेंट्स में से, यूनिवर्सल एलिमेंट्स में से अगर आप ए वाले हटा दो तो आपका बनेगा not a का सेट।
मतलब अगर आपको एच डैश बोलना है, अगर आपने क्या बोलना है, ध्यान से सुनना, एच डैश मतलब नॉट हॉकी। कौन कौन लोग हॉकी नहीं खेलते? जो हॉकी वाले सर्कल के बाहर है। हॉकी वाले सर्कल के बाहर कौन है? वन एंड फोर, तो वो क्या हो जाएगा? एच डैश हो जाएगा। समझे बात? दोबारा सुनो, अगर आपने सी डैश बोला तो वो लोग जो क्रिकेट नहीं खेलते, क्रिकेट कौन लोग नहीं खेलते? क्रिकेट वाले सर्कल को छुपा दो, कौन बचा? Four and three. Sir cricket वाले सर्कल में टू का छुपा, अरे बेटा ये क्रिकेट का सर्कल है क्या कि नहीं? ये तो ओनली क्रिकेट की बात थी, क्रिकेट का सर्कल तो ये पूरा सर्कल है और हॉकी का सर्कल तो ये पूरा सर्कल है। अब समझ गए होगे, राइट। अब देखो अगर आप ओनली क्रिकेट की बात करें तो इसको हम कैसे लिखते हैं? हम लिखते हैं क्रिकेट तो हो पर, पर मतलब इंटरसेक्शन, और साथ में क्रिकेट तो हो पर हॉकी नहीं हो। अब क्रिकेट जब आपने बोला तो कौन कौन आ गया? वन और टू। फिर आपने बोला हॉकी नहीं होना चाहिए तो कौन बाहर चला गया? टू बाहर चला गया। भाई क्रिकेट उठाया, क्रिकेट उठाया, वन और टू आ गया, और आपने कहा हॉकी नहीं होनी चाहिए तो वन तो जाएगा नहीं, पर टू में तो हॉकी भी थी तो टू चला गया, क्या बचा? वन। अगर समझ गए तो बताओ थ्री को कैसे लिखोगे? सर मैं थ्री को लिखूंगा ओनली हॉकी है तो हॉकी तो होनी चाहिए। जैसे ही आपने हॉकी लिखी तो कौन कौन आ गया? सर टू और थ्री आ गया, पर हमें क्या चाहिए? सिर्फ हॉकी, तो किसको हटाना है? टू को। टू में क्या हो रहा है? क्रिकेट, तो क्रिकेट हटा दो, यानी कि एच इंटरसेक्शन सी डैश। ये है कहानी। तो अब आप समझ गए हो कि अगर मैं कभी बोलूं एच इंटरसेक्शन सी डैश उसका क्या मतलब है, मैं बोलूं सी इंटरसेक्शन एच डैश उसका क्या मतलब है। सी इंटरसेक्शन एच डैश का मतलब भाई पहले तो वो लोग लेके आओ जो क्रिकेट खेलते हैं। मैंने कहा जा बेटा सब बच्चों को ले आ जो क्रिकेट खेलता है, तो गया वन और टू को लेके आ गया, मेरे सामने वन खड़ा है टू खड़ा है, राइट, वन टाइप के बच्चे हैं टू टाइप के। मैंने कहा जो हॉकी खेलता है उनको वापस भगा दे, तो कौन वापस भग जाएंगे? टू वाले, बचेगा कौन? वन, सिंपल, समझे? वापस से सुनो, हॉकी से समझते हैं। मैंने कहा जा बेटा हॉकी खेलने वाले बच्चे ले आ, आप कौन ले आए? आप टू को ले आए और आप थ्री को ले आए। हॉकी वाला भी आ गया और क्रिकेट वाला भी आ गया और दोनों वाले भी आ गए, राइट, क्योंकि टू आया तो ये दोनों खेलते हैं, हॉकी तो खेलता ही है। मैंने कहा हॉकी वाले ले आ, आप हॉकी के सर्कल के बंदे ले आए टू और थ्री। मैंने कहा जो क्रिकेट खेलते हो वापस चले जाओ, ये वापस चले गए, बचे कौन? सिर्फ थ्री वाले, यानी कि हॉकी, दैट्स इट। तो यानी कि अगर थर्ड की बात करोगे तो only hockey H intersection C dash, ये हो गई इनकी बात। और फोर्थ तो बड़ा सिंपल है बेटा, क्या हो रहा है फोर्थ में? सर नाइदर हॉकी, तो भाई हॉकी नहीं खेलना चाहिए, क्या नहीं खेलना चाहिए? हॉकी नहीं खेलना चाहिए, और साथ में क्रिकेट भी नहीं खेलना चाहिए, साथ में क्रिकेट भी नहीं खेलना चाहिए, हटा दिया। ठीक, क्लियर, समझ गए आप? इजी हो गया। एक बार आराम से इसको देख लो, ठीक है। अब कभी-कभी एक और चीज काम में आ जाती है, उसको भी मैं लिख देता हूं, और यही हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट भी बनने वाली है, that is A union B, यानी कि यहां पर C union H. C union H का मतलब क्या है? आइदर क्रिकेट और हॉकी, या तो क्रिकेट खेलते हो तो आ जाओ, या तो हॉकी खेलते हो तो आ जाओ, दोनों खेलते हो तो भी आ जाओ। तो इसमें कौन कौन से रीजन आ जाएंगे? इसमें आ जाएंगे फर्स्ट रीजन आ जाएगा, इसमें आपका सेकंड रीजन भी आ जाएगा और इसमें आपका थर्ड रीजन भी आ जाएगा। क्यों भाई? फर्स्ट रीजन इसलिए आया क्योंकि ये क्रिकेट खेलता है, सेकंड तो आना ही है, दोनों ही खेलता है, थर्ड इसलिए आया क्योंकि वो हॉकी खेलता है। तो सी यूनियन एच का मतलब सिर्फ सेकंड नहीं है कि भाई दोनों खेलने वाले लाओ ना, जो दोनों में से एक भी गेम खेलता है आ जाओ भैया चलेगा, बस कुछ खेलने वाले होने चाहिए। ठीक, ये आराम से लिख लो तसल्ली से, एक एक चीज का मीनिंग क्लियर कर लो, जो क्लियर ना रहा वो पीछे जाओ, रिवाइंड करो, देखो, इसके ऊपर ही सारी कहानी चलने वाली है। कुछ क्वेश्चन Venn Diagram से करेंगे, कुछ इनको यूज करके करेंगे, इनसे कुछ फॉर्मूले बनेंगे, क्या फॉर्मूले अभी दिखा दूंगा, ये यूज करेंगे, ये यूज करेंगे और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, विजुअलाइज यहीं से करना है, कुछ नहीं है। ये क्रिकेट खेलने वाले, ये दोनों खेलने वाले, ये सिर्फ हॉकी खेलने वाले। क्रिकेट पूछे तो पूरा सर्कल वन टू आ जाएगा, हॉकी बोले तो पूरा सर्कल टू थ्री आ जाएगा। ये कुछ नहीं खेल रहे, कोई भी एक खेलते हो तो आ जाओ, एटलीस्ट वन स्पोर्ट बोल लो, सी यूनियन एच बोल लो, आइदर क्रिकेट और हॉकी बोल लो, एटलीस्ट वन स्पोर्ट बोल लो, बात एक ही है। वन टू थ्री इसमें तीनों आ जाएंगे, चलेगा। मैं हट रहा हूं, लिख लो एक बार तसल्ली से। चलो अब इनको कुछ फॉर्मूलाज में कन्वर्ट कर देते हैं। ये बन गए इनके फॉर्मूलाज, ठीक है, ये वही आपके रीजन वन टू थ्री। तो आपका क्या फॉर्मूला है कि भाई ए यूनियन बी कर लो, बी यूनियन कर लो, एक ही बात है, ऑब्वियस सी बात है भाई। ये रीजन वन टू थ्री था। अगर मैं बोलूं कि भाई क्रिकेट और हॉकी कोई भी, अभी क्रिकेट को मान लेते हैं सेट ए बोल रहे हैं हम, और हॉकी को मान लेते हैं बी बोल रहे हैं। मैंने कहा क्रिकेट खेलता हो या हॉकी खेलता हो तो ले आओ, या मैं बोल दूं हॉकी खेलता हो या क्रिकेट खेलता हो तो ले आओ, तो बेटा एक ही बात है ना, ये भी वन टू थ्री है, ये भी वन टू थ्री है, क्या फर्क पड़ता है। मैंने कहा उस बच्चे को ले आओ जो क्रिकेट खेलता हो या फिर हॉकी, फिर मैंने अगले दिन बोला उस बच्चे को ले आओ जो हॉकी खेलता हो या क्रिकेट, तो एक ही बात है ना, सेम ही आएगा। तो ये तो कोई खास प्रॉपर्टी है नहीं। काम की प्रॉपर्टी है ये वाली, याद करो union either of the sport, इसका मतलब क्या था, आइदर ऑफ द स्पोर्ट। तो आइदर ऑफ द स्पोर्ट खेलने को निकालने को बोले, एटलीस्ट वन स्पोर्ट निकालने को बोले, तो cricket plus hockey minus intersection, इसका मतलब क्या था, इंटरसेक्शन, इसका मतलब क्या था, इंटरसेक्शन, याद है, यानी कि कॉमन वाले स्पोर्ट। क्योंकि फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो मीनिंग का पता नहीं होगा, इसलिए मैं अभी बार बार लिख रहा हूं। अभी ये कैसे यार डिराइव कर लेंगे, और नहीं चाहिए डेरिवेशन तो आगे बढ़ जाओ। तो ये either of the sport equals to A plus B minus A intersection B. Only A बोले, ओनली क्रिकेट बोले तो कैसे निकालोगे भाई? देखो ए, ए में क्या आया, ये पूरा आ गया। अब ए में से क्या माइनस कर दो, इंटरसेक्शन वाला पार्ट, इस पूरे में से ये वाला पार्ट माइनस कर दोगे तो हम क्या मिलेगा, यही वाला हिस्सा तो मिला, और ये वाला हिस्सा कौन सा है, ओनली क्रिकेट वाला हिस्सा है, यही तो चाहिए था।
सिमिलरली यहाँ देखो, ओनली बी का मतलब क्या है सर? बी, बी में क्या आ गया? ये वाला सर्कल आ गया। बी में कौन आ गया भाई? बी में ये वाला सर्कल आ गया, बी का सर्कल आ गया, ये रहा बी का सर्कल। अब उसमें से क्या माइनस करवा दिया? उसमें से माइनस करा दिया आपने इंटरसेक्शन, यानी कि ये वाला माइनस करा दिया आपने, तो क्या बचा? थ्री तो बचा। तो ये आपके पास क्या आ गया? ओनली बी वाला रीजन आ गया। ये कहानी है इतनी सी। अब ये अलग में भी देख लेंगे इसको। तो यहाँ से मैं एक बार इसको हटा देता हूँ। ये मोटा मोटा मैंने आपको यहाँ समझा दिया, राइट। अभी मैं इसको यहाँ से हटा रहा हूँ कि आपके पास जो फिगर है वो एकदम बढ़िया से पहुंचे, ठीक है। और इनको हम आगे अभी कवर कर लेंगे। यहाँ तक मैं अभी लिख लेता हूँ छोटा सा आपको लिख के। ये हो गया आपके ओनली ए वाले, ये हो गया आपका ओनली बी वाला हिस्सा, और ये हो गया आपके पास ए इंटरसेक्शन बी वाला हिस्सा। और यहाँ पे ना तो ए हो रहा है और ना ही यहाँ पर बी हो रहा है। क्लियर? ये है फिगर्स। अब अगर आप इन दोनों को क्लब कर दोगे तो आपके पास बी बन जाएगा। अगर आप इन दोनों को क्लब कर दोगे तो आपके पास ए बन जाएगा। सिंपल सी बात है, क्योंकि ये ए का सर्कल है, बी का सर्कल है। ये है कहानी, ठीक। अब एक फॉर्मूला बचा जो आपको थोड़ा सा विजुअलाइज कराना है, वो है ए यूनियन बी वाला, तो उसको भी करवा देते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तसल्ली से करेंगे आज, आराम से। देखिए Sets की पहली क्लास है, आराम से समझेंगे, क्वेश्चन आ जाएंगे अपने आप, सब समझ में आने लगेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन के बाद सब क्लियर हो जाएगा। अब देखो इसको प्रूव करते हैं। ए यूनियन बी, बेटा ए यूनियन बी का मतलब क्या था सर? इसका मतलब था आइदर ए और बी। अब आइदर ए और बी बोले तो या तो इधर क्रिकेट को वापस ए मान के चल रहे हैं और हॉकी को बी, यानी कि वन टू थ्री। तो मुझे कौन कौन से रीजन चाहिए सर? वन आ जाए तो भी चलेगा, टू आ जाए तो भी चलेगा, थ्री आ जाए तो भी चलेगा, ठीक है। तो मुझे ये रीजन चाहिए थे। अब मैंने कहा आप एक काम करो, ए यूनियन बी लिखते हैं, ये नंबर चाहिए हमें, है ना। मैंने कहा आप एक काम करो, ए ले आओ। ए लाना बहुत जरूरी है क्योंकि वन चाहिए। अब जब आपने ए बोला तो कौन आएगा सर? वन और टू दोनों आ जाएगा क्योंकि ये तो पूरा सर्कल है। अब देखो क्या हो रहा है, जैसे ही आपने ए लाए तो आपके पास इसमें वन भी आ गया और आपके इसमें टू भी आ गया, ठीक है। तो ये वाला सर्कल है, इसमें से आपको क्या मिला? वन मिल गया और टू मिल गया, राइट। फिर मैंने कहा कि यार वन और टू तो आ गया, ये चाहिए थे, पर थ्री भी तो चाहिए था। अब थ्री लाने के लिए क्या करना पड़ेगा सर? थ्री तो बी का हिस्सा है, तो बी लाओ। मैंने कहा ठीक है, प्लस बी लिख दो। जब आपने प्लस बी लिखा तो आपके पास थ्री तो आ गया, पर साथ में एक आइटम और आ गई। जब आप बी का सर्कल आए तो टू भी आया और थ्री भी आया। तो देखो ए का सर्कल लाए तो वन और टू आया, बी का सर्कल लाए तो टू और थ्री आ गया, ओवरलैप कर गया टू हिस्सा, तभी नाम क्या है? Overlapping sets. तो जो टू वाला हिस्सा है वो दो बार आ गया, वन आ गया, थ्री आ गया, टू वाला हिस्सा दो बार काउंट हो गया, ए में भी काउंट हुआ, बी में भी काउंट हुआ। हमें तो चाहिए नहीं दो बार भाई, उन लोगों की काउंटिंग तो दो बार हो जाएगी। मैंने कहा हॉकी वाले हाथ खड़े करो, हाथ खड़ा कर दिया, काउंट हो गया। मैंने क्रिकेट वाले हाथ खड़ा करो, काउंट करा, काउंट हो गया। कुछ लोगों को आपने दो बार काउंट करा क्योंकि वो दोनों गेम खेलते थे, मान लेते हैं मैं दोनों गेम खेलता था, मैंने क्रिकेट में भी हाथ खड़ा किया होगा, मैंने हॉकी में भी हाथ खड़ा किया होगा, मुझे दो बार गिनोगे क्या, बंदा तो एक ही हूँ, तो वो माइनस करना पड़ेगा। और माइनस कौन सा रीजन होगा? ये भाई साहब जो बेवकूफ की तरह दो बार आए हैं, तो बहके बच्चे हम नहीं है, तो माइनस करो टू। और टू रीजन कौन सा है? टू रीजन है जहाँ दोनों चीजें हो रही है, और वो क्या है? ए इंटरसेक्शन। ये बन गया फॉर्मूला सेट, समझ गए? अब कभी भी मेरे से पूछेगा कि how many people play either hockey और क्रिकेट, मैं ये फॉर्मूला लगा दूँगा और निकाल लूँगा। छोटा सा फॉर्मूला है, चार में से तीन चीज देगा, निकाल लेंगे, क्या ही हो गया, डन, समझ गए? ये है कहानी। बाकी दो फॉर्मूला देखते हैं, दो तीन सवाल लिखते हैं, सेट करते हैं। अभी आप जानते हो ओनली ए, ओनली ए का मतलब क्या हुआ सर? ओनली ए का मतलब हुआ हमको सिर्फ वन चाहिए, हमको रीजन चाहिए वन। अब मैंने कहा लिखो ए, जैसे ही आप ए लिखोगे आपके पिक्चर में कौन आएगा? ए लिखा पूरा सर्कल आया, वन भी आया टू आया, कौन सा नहीं चाहिए सर? टू नहीं चाहिए। टू कैसे लिखते हैं? ए इंटरसेक्शन बी से लिखते हैं, खत्म। तो ये माइनस आपने टू कर दिया, ये कट गया, बचा गया वन। अब आगे बढ़ो, only B, sir only B मेरे को क्या चाहिए सर? ओनली बी में मेरे को चाहिए थ्री, बहुत बढ़िया, तो बी लिखो। बी लिखने से क्या आया सर? टू आया, सर थ्री आया, सर थ्री तो चाहिए था पर टू नहीं चाहिए था, तो हटाओ बेटा टू को, तो मिटा देता हूं। तो ये आपने टू हटा दिया ये करके, क्योंकि ये कितना है, ये टू है, ये है क्या? तो that is how you are going to tell me how many peoples जो हैं वो सिर्फ क्रिकेट खेलते हैं, जो सिर्फ हॉकी खेलते हैं, जो दोनों खेलते हैं। अब क्वेश्चन देख लेते हैं, आपके काम जो है दोनों चीजें आएँगी, Venn Diagram भी और फॉर्मूले भी, ठीक। तो डायग्राम तो ये है, रीजन आप जानते हो ये क्या है, ओनली है, तो इसको हम बोल सकते हैं ए तो है पर बी नहीं है। इसको क्या बोल सकता हूँ मैं? बी तो है पर ए नहीं है। इसको क्या बोल सकता हूँ मैं? ए भी है और बी भी है, मिला के ए बन गया, ये मिला के बी बन गया, और ये ना तो ए है ना तो बी है, ठीक। अब कभी कभी क्वेश्चन क्या आता है कि हर एक बंदा कुछ ना कुछ तो खेलता ही है, हर एक बंदा कुछ ना कुछ अगर खेलता ही है तो ये आइटम तो जीरो हो जाएगा, तो ये कोई ऐसा बच्चा ही नहीं है जो कुछ नहीं खेल रहा। कह रहा हर एक बंदा कुछ ना कुछ तो खेलता ही है, तो ये आइटम जीरो हो जाएगी। और वन टू थ्री मिला के ऑल स्टूडेंट्स हो जाएगा। और वन टू थ्री क्या है? वन टू थ्री है आपका A intersection A union B. तो इसको हम जाके यहाँ पे लिखाते हैं कि अगर क्वेश्चन कभी भी ऐसा दे दे आपको statement that if all the elements belongs to one और मोर ग्रुप्स, अगर सारे एलिमेंट किसी ना किसी एक या बाकी ग्रुप पे हो, वो आपको ऐसा लिख के देता है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में देता है if all the element belong to at least one और मोर की जगह वो कभी वन और मोर लिख देगा, पर ज्यादा टाइम वो यूज करता है ऐसा belong to at least one group. Then क्या होगा बेटा, जो ये वाला हिस्सा आपका हो जाता है, कौन सा हिस्सा, A dash intersection B dash, ये जीरो बन जाता है आपका फिर, right. Then A dash intersection B dash ये बन जाता है जीरो। और टोटल जो पीपल है, टोटल जो है वो कौन से रीजन बन जाता है, वन टू थ्री वाला ही अगर ये जीरो हो गया तो, तो जो टोटल है वो बन जाता है आपका ए यूनियन बी। तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स को ए यूनियन बी हमेशा नहीं होगा, ये मैं लिख रहा हूं यहाँ पे वापस, बेवकूफी मत कर देना, not always, only if above equation और above line is given in question. तो अगर आपको ये वाली लाइन देता है if all the elements belong to at least one group, तो जो टोटल नंबर ऑफ लोग हैं वो ए यूनियन बी के बराबर हो जाएंगे। इस बात का ध्यान रखेंगे सब बच्चे, और ये बहुत क्वेश्चन में रहेगा, ठीक। फिर हमारा ये आइटम किसी काम की नहीं रहेगी, फॉर्मूले जो काम करेंगे वो रहेंगे कि ए यूनियन बी ही टोटल है, और इसकी वैल्यू आप जानते हो कि A plus B minus A intersection B, तो मैं इसी को टोटल के बराबर रख दूंगा। ए इंटरसेक्शन बी दे देगा, ए दे देगा, बी पूछ लेगा, कर लेना, ठीक। आराम से तसल्ली से अब एक बार सारे फॉर्मूले देख लो, ठीक, Venn Diagram देख लो पॉज करके, क्वेश्चन करने जाने वाले इस लाइन को देख लो, और पॉज करके जब देख लिया है तो अब चलते हैं सवालों पे और इसको करते हैं हम खत्म, ठीक। तो चलो भाई, let's come to the show time. ये रहा सवाल, ठीक। Say there are total of 100 students. Of the 100 students, 60 gave the maths exam and 50 gave the English exam. ठीक है। If all gave at least one exam, ये लाइन दे रखी है। ये लाइन से हमको क्या पता चलता है? इस लाइन से हमको पता चलता है कि जो भाई टोटल है वो बराबर है किसके? यूनियन के। कुछ लोग हैं जो मैथ्स दे रहे हैं, कुछ लोग हैं इंग्लिश दे रहे हैं, तो हम बोल देते हैं इंग्लिश यूनियन मैथ्स। और ऐसा क्यों हुआ?
Because we are given a line that सबने कोई ना कोई एग्जाम तो दिया, नहीं तो ये नहीं लिख पाता, पर आज ये लिख पाऊंगा। पहले इसी क्वेश्चन को फॉर्मूले से करेंगे, उसके बाद Venn Diagram से करेंगे, आप चूज कर लेना कौन सा आसान है। तो ई यूनियन एम की वैल्यू तो मुझे पता है, क्यों? क्योंकि टोटल कितने हैं 100, और सबके सब इस सेट में बिलोंग करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि total becomes E union M. क्यों? क्योंकि सबके सब लोग कुछ ना कुछ एग्जाम तो दे रहे हैं। अब of the hundred student 60 gave the maths exam, only maths लिख रहा है, मैथ्स लिख रहा है, तो मैथ्स कितना हो गया 60। ओनली मैथ्स लिखता तो मेरे को वो लिखना पड़ता है एम इंटरसेक्शन ई डैश, पर उसने मैथ्स बोला, मैथ्स मतलब मैथ्स, मैथ्स मतलब एम, और 50 है आपके इंग्लिश वाले, तो इंग्लिश वाले कितने हो गए 50। ओनली इंग्लिश नहीं लिखा, फिर से उसने इंग्लिश लिखा। अब कह रहा है how many students gave both the exams, both the exams का मतलब हमसे क्या पूछ रहा है, ई इंटरसेक्शन एम। क्या हमारे पास कोई फॉर्मूला है? बिल्कुल है। क्या फॉर्मूला है हमारे पास यूनियन का? हमारे पास फॉर्मूला था E union M equals to E plus M minus E intersection M. सीधी सी बात, निकालो खत्म करो। ई यूनियन एम कितना है? ई यूनियन एम है 100। इंग्लिश कितना है? इंग्लिश है 50। मैथ्स कितना है? 60 minus E intersection M. Formula लगा, आंसर आ गया। सॉल्व कर लो बेटा। अब इसमें क्या बचा, इसमें क्या बताऊं मैं, यही तो फॉर्मूला मीनिंग टर्म सिखा रहे थे आपको तब से, क्योंकि पहली सेट की क्लास है। खेल खत्म करो, इसको इधर लेके आओ, E intersection M plus minus पे ही खत्म हो जाता है। ये हो गया 110 माइनस ये उधर चलेगा, कितना आ गया 100, और कर करा के आपके पास आ गया 10। तो इसका आंसर तो आ गया हमारे पास 10। How many students gave only one exam? कह रहा है how many students gave only one exam. Only math भी नहीं बोला, ओनली इंग्लिश भी नहीं बोला, ओनली वन बोला। कौन सा हमें नहीं पता। तो यानी हमको पहले निकालना पड़ेगा ओनली math, फिर हमको निकालना पड़ेगा ओनली इंग्लिश, फिर हम इन दोनों को कर देंगे ऐड। ओनली math और ओनली इंग्लिश वाले ऐड हो गए तो ओनली वन एग्जाम वाले निकल आए। सही है। मान लेते हैं ओनली math 10 ने दिया था, ओनली इंग्लिश 10 ने दिया था, तो टोटल ओनली वन वाले कितने हो गए 20। क्लियर। चलो अब ओनली मैथ्स कैसे निकालेंगे, हम जानते हैं मैथ्स का सर्कल लाओ, मैथ्स के सर्कल में से क्या माइनस करना है, दोनों कॉमन वाले जिन्होंने इंग्लिश भी दिया है, तो माइनस इंग्लिश इंटरसेक्शन मैथ्स। मन में सोचो, मेरे दिमाग में मेरे को विजुअलाइज हो रहे हैं, दो overlapping सेट पड़े हुए हैं, इस overlapping सेट में मैथ्स वाला हटाया, पर ये वाला पार्ट इससे जो ओवरलैप कर रहा है इंग्लिश वाला, जो मैथ्स और इंग्लिश का ओवरलैप है, एम इंटरसेक्शन ही उसको हटा दिया, तो एम में से इंग्लिश वाले हटा दो, मैथ्स वाले सिर्फ आ जाएंगे। मैंने सब मैथ्स वालों को बुलाया, बोला इंग्लिश दिया था, कहते हाँ, मैंने कहा वापस जाओ, कौन रह गया जिन्होंने सिर्फ मैथ्स दिया था। मैथ्स वाले बुलाए, इंग्लिश दिया था, हाँ सर, भागो वापस, इनको भगा दिया, कौन बचे, सिर्फ मैथ्स वाले। निकालो, खत्म करो, कितना आ गया बेटा ये मैथ्स कितना अपने पास? मैथ्स है साठ, माइनस इंटरसेक्शन कितना है वो ये निकाल लिया दस, कितना हो गया बेटा? फिफ्टी। बहुत बढ़िया, तो ये हो गया सेट फिफ्टी। अब इनको निकालो, इनका क्या हिसाब है बेटा? ओनली इंग्लिश, इंग्लिश वाले बुलाए, मैथ्स दिया था हाँ भागो फिर, तो इंग्लिश में मैथ्स वाले भगा दिए। इंग्लिश कितना है बेटा? सर इंग्लिश है मेरे पास पचास, माइनस इंटरसेक्शन कितना है बेटा? दस, कितना हो गया? चालीस। अब क्या पूछ रहा है? Only maths plus only English, मतलब ओनली वन एग्जाम। कौन सा नहीं बताया उसने, तो फिर ये वाले भी, ये वाले भी, तो ओनली मैथ्स हो गया आपके पास पचास और ओनली इंग्लिश हो गया चालीस, मिलाया कितना हो गया? नब्बे। खत्म। आंसर मार्क कर बेटा और आगे बढ़िए। पीला कलर अच्छा लग रहा है सर को, नाइन्टी। अब दिमाग लगा, ये मैं डायरेक्ट निकाल सकता था ये बिना नाटक करे। हर एक बच्चा कोई ना कोई एग्जाम दे रहा है, हर एक बच्चा कोई ना कोई एग्जाम दे रहा है। कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने दोनों एग्जाम दिए हैं? दस। तो कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने एक एग्जाम दिया होगा? हंड्रेड माइनस टेन, नब्बे। नहीं समझा? सुन, बच्चे कितने तरीके के बच्चे हैं? सौ। या तो बच्चा कोई एग्जाम ना दे, या बच्चा एक एग्जाम दे, या बच्चा दो एग्जाम दे। टोटल कितने बच्चे हैं? सौ। क्वेश्चन ने मना कर दिया, क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसा तो कोई बच्चा ही नहीं है जिसने कोई पेपर नहीं दिया। बच्चा जो है वो कोई ना कोई पेपर तो देता है। जो बच्चा दोनों पेपर देता है वो कितने बच्चे हैं? वो ये दस हैं। How many students के बोथ एग्जाम, ऐसे वाले बच्चे दस हैं। तो ऐसे वाले बच्चे कितने होंगे? ओनली वन वाले। जब टोटल सौ हैं, दो देने वाले दस हैं, तो एक देने वाला कितना होगा? सर ऑब्वियसली नब्बे। अरे बेटा कहाँ जा रहा है, डर गया क्वेश्चन हमसे, समझा कि नहीं? ये सब नहीं करता। तो सर क्यों किया? आपको दिमाग खोलने के लिए, आपको समझाने के लिए कि ओनली मैथ्स ओनली इंग्लिश आ गया तो कैसे निकालेंगे, ओनली वन एग्जाम आया तो ऐसे कर लेंगे, खत्म हो गई बात। भाई तीन तरीके के तो बच्चे होते हैं, जो पेपर है तो या तो कोई पेपर नहीं देंगे, या एक पेपर देंगे, या दो पेपर देंगे। ऐसे वाले है नहीं, दो पेपर देने वाले दस है तो एक पेपर देने वाले कितने हुए? नब्बे। खत्म बात बेटा, प्लस माइनस नहीं कर पाएगा, करे ऐसी बातें कर रहा है। क्लियर? अब इसमें आपने सब निकालना सीख लिया है, इंटरसेक्शन निकालना, ओनली मैथ्स निकालना, ओनली इंग्लिश निकालना, ओनली वन एग्जाम निकालना, सबका मीनिंग। ये तो हो गया फॉर्मूला बेस्ड, मैंने overlapping sets का यूज किया पर Venn Diagram का यूज नहीं किया। अब इसी क्वेश्चन को क्रैक करते हैं Venn Diagram से, तो Venn Diagram लाया जाए। अब आपको जो मेथड पसंद आए आप उससे करना, काफी सारे बच्चे इसी को फॉलो करते हैं। तो सर वो क्या सिखाया, कुछ क्वेश्चन ऐसे टफ आएंगे जो Venn Diagram से सॉल्व करना बहुत मुश्किल हो जाएंगे, बट वो बहुत रेयर होंगे। तो अभी हम इससे सीखते हैं। मान लेते हैं टोटल बच्चे सौ है, तो ये हम यहाँ पे अलग से लिख लेते हैं। और हम जानते हैं कि कोई बच्चा जो है ऐसा है नहीं जो जीरो एग्जाम दे रहा है, तो जो हमारा मैथ्स यूनियन इंग्लिश है ये तो हमको पता है।
ठीक है, ये हमको पता है। हरा कलर लाओ, मैथ्स यूनियन इंग्लिश, ये तो हम जानते हैं सौ है। अब सुनना मेरी बात, Venn Diagram पे आओ। सिक्सटी लोगों ने दिया मैथ, इन्होंने दिया सिक्सटी, ये रहे सिक्सटी। इंग्लिश दिया फिफ्टी लोगों ने, इंग्लिश दिया फिफ्टी लोगों ने। अब हवा में करो, साठ और पचास कितना हो गया, एक सौ दस हो गया। एक सौ दस कैसे हो सकता है, बच्चे तो सौ थे, यानी कुछ हिस्सा ओवरलैप हुआ है, वो दो बार काउंट हुआ है। कितने दो बार काउंट हुए, जितना आप आगे निकल गए हो। टोटल बच्चे कितने होने चाहिए थे, सौ, आपके कितने आ गए एक सौ दस, तो एक सौ दस में से सौ घटा दो, कितना हो गया दस, ये आ गया दस। ये दस बच्चे थे, दो बार काउंट हो गए थे, राइट। तो ये डायरेक्ट दस आ जाएगा। अगर आपको समझ में आती है बात की क्या हुआ, साठ और पचास कितने हुए एक सौ दस, आने कितने थे सौ, कितने लोगों का एक्स्ट्रा काउंट होंगे दस, तो ये दस है। अब अगर ये बात सेट हो जाती है कि ये दस कैसे आया, साठ पचास एक सौ दस और हमारे को चाहिए थे सौ, तो दस लोग डबल काउंट हुए। अगर समझ में आया तो बढ़िया, और नहीं समझ में आया तो अपन वापस वैसे निकाल लें, कोई दिक्कत की बात नहीं। हम कहेंगे भाई देखो यूनियन क्या होता है, ये होता है M plus E minus M intersection E। ये तो याद कर लो बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, ये तो काम आता ही रहेगा। तो इसको तमीज से अपने वही फॉर्मूला से निकाल लो, यानी कि सौ इक्वल्स टू पचास प्लस साठ माइनस एम इंटरसेक्शन ई, और यहाँ से इधर आके एम इंटरसेक्शन ई आ जाएगा आपके पास दस। ठीक है, कर कर आके सेम पीछे निकालता। अब देखो इसके आगे कहानी आपकी Venn Diagram आसान कर देता है, तो मिक्स करके करोगे तो सबसे बढ़िया होगा। पूरा साठ था, ये दस था, तो ये कितने हो गए पचास, और ये कौन से हैं ओनली math लो, डायरेक्ट हो गया, कोई फॉर्मूला याद नहीं करना पड़ा। ये कितना था पचास, जिसमें से ये कितना है दस, तो ये कितना हो गया चालीस, ये आ गया ओनली इंग्लिश, लो कोई फॉर्मूला याद नहीं करना पड़ा। तो ओनली वन स्पोर्ट कितना हो गया, ये प्लस ये, ये मैथ्स कर रहे हैं, ये इंग्लिश कर रहे हैं, तो ओनली वन सब्जेक्ट वाला कितना हो फिफ्टी प्लस फोर्टी नाइनटी, ये ओनली वन है ना भाई, कितना हो गया नाइनटी, ये कितना हो गया दस। सब खत्म है, सब कुछ बता देंगे अब जो मांग रहे हो। Venn Diagram में तो सारे रीजन नजर आते हैं ना, खत्म हो गई बात। तो Venn Diagram और इसका साथ साथ यूज करोगे तो बेस्ट कर पाओगे। क्लियर हो गया, पीछे जाओ, रिवाइंड करो, वापस से देख लो। ठीक है, हम बढ़ते हैं आगे। चलो भाई एक और सवाल लगाते हैं। मान लेते हैं सौ बच्चे हैं, साठ ने ओनली math दिया। अब आप इसको पॉज करे करना आराम से, ठीक है। तो अपन इसको करते हैं फॉर्मूला से और इसके बाद वाला कर लेंगे अपन Venn Diagram से, ठीक है। पॉज करे ट्राई करना। टोटल बच्चे हैं सौ, ठीक है। तो अभी टोटल लिख लेते हैं अपन सौ, हमें नहीं पता ये ए यूनियन बी के बराबर है कि नहीं। अगर बोल दिया कि सबने कुछ ना कुछ तो दिया तो है, नहीं तो नहीं है, ठीक है।
Out of the hundred student sixty gave only math अब ओनली math बोल रहा है। And ten gave both English and math ठीक है? तो इंग्लिश एंड math वाले कितने हो गए? ये हो गए टेन और सिक्सटी हो गए आपके ओनली math तो math तो है, पर इंग्लिश नहीं है। ये हो गए सिक्सटी और क्या दे रखा है? Ten students were absent and hence gave no exam अब टोटल हंड्रेड है। अब ए यूनियन भी हंड्रेड नहीं क्योंकि दस ऐसे भी है जिन्होंने कुछ नहीं दिया है। तो जो इंग्लिश भी नहीं दे रहे और मैथ्स भी नहीं दे रहे, ये लोग हैं दस, इन्होंने कुछ नहीं दिया राइट उसके बाद find the number of students who gave English exam हमें ई निकालना है। अब ये हमको दे रखा है और ये हमको निकालना है। अब कैसे निकालेंगे, सोचो। Venn Diagram से भी सोच सकते हो और फॉर्मूले से भी सोच सकते हो। अब सुनो, एक फॉर्मूला नया सिखाना चाहता हूं मैं आपको यहाँ पे, इसलिए मैं इसको फॉर्मूले से कर रहा हूं, नहीं तो Venn Diagram से कर लेता। अगर टोटल बच्चे सौ थे और दस बच्चों ने कुछ भी नहीं दिया, तो कितने बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने कुछ ना कुछ तो दिया है? हंड्रेड माइनस टेन, समझ में आई बात? जो बच्चे एब्सेंट हो गए इन्होंने तो कुछ नहीं दिया, जो आए हैं उन्होंने कुछ ना कुछ तो दिया है, चाहे एक या दोनों। Venn Diagram से देखना चाहते हो तो मैं यहां बनाता हूं, ये रहा आपका डब्बा, ये हो गया टोटल, राइट? और ये रहा आपके Venn Diagram का पहला सर्कल और ये रहा आपका Venn Diagram का दूसरा सर्कल। अगर आप टोटल बच्चे यानी कि इस रेक्टेंगल में से आप ये वाला हिस्सा माइनस कर दो, वो बच्चे जिन्होंने कुछ नहीं दिया, तो आपको क्या मिलेगा? ए यूनियन बी। यानी कि टोटल में से अगर आप रीजन फोर जिन्होंने कुछ नहीं दिया वो माइनस कर देते हो तो आपको मिलता है ए यूनियन। ये आ गया एक और फॉर्मूला, याद करना चाहते हो तो करो, पर लॉजिक से समझो। देखो वापस से बात करते हैं, जो लोग आएंगे वो या तो एक एग्जाम देंगे या कुछ नहीं देंगे या दो एग्जाम देंगे। अगर आप ये वाले माइनस कर दो तो आपको क्या मिल जाएगा? टोटल में से अगर आप ये वाले माइनस कर दो क्या मिलेगा? वन और टू वाला ही तो मिलेगा। जब टोटल वाले सौ हैं और ये वाले दस हैं तो एटलीस्ट वन वाले कितने हो गए? ऑफ कोर्स नाइन्टी। अब या तो यहां से समझो, राइट, यहाँ बेटा ये हंड्रेड लिख नहीं पा रहा, थोड़ा कोने में हो गया, मैं इसको थोड़ा सबको इधर खिसका देता हूँ। ये नहीं मानेंगे तो हम भी नहीं मानेंगे, लिख के तो मानेंगे। जीरो वन टू टोटल। ये वाले लोग हैं दस जिन्होंने कुछ नहीं दिया, ये एबसेंट हो गए, और टोटल वाले हो गए हंड्रेड, तो एटलीस्ट वन वाले कितने हो गए? हंड्रेड माइनस टेन नाइन्टी। या तो यहाँ से समझो या Venn Diagram से सोचो कि ये लोग हैं सौ, मैं सारे में दर्ज करके दिखा रहा हूँ कि आप देखो कौन सा अच्छा लगता है। ये लोग हैं दस, तो वन टू थ्री मिला के कितना हो गया सर? सौ में से दस गया नाइन्टी। या फिर ये फॉर्मूले से देखो टोटल कितने हैं सौ, ए इंटरसेक्शन बी दोनों का डैश वाला कितना है? दस, तो ये कितना हो गया? नाइन्टी। अब आप देख लो कैसे समझना चाहते हो। तीन मेथड है आपके सामने, Venn Diagram ये बच्चों को पसंद आता है, ये फॉर्मूला, फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा एक और, ये लॉजिक कि या तो बच्चे जो छुट्टी मार गए वो घर पे रह गए, तो सौ में से दस लोगों ने कुछ नहीं दिया, बचे नब्बे, तो ए यूनियन बी भी हमको पता चल गया, उसको भी लिख लेते हैं। ये हमने आइडेंटिफाई कर लिया नाइन्टी है। कहां से निकाला हमने? टोटल माइनस अब आ गया। अब जैसे ही आ गया अपने पास एक फॉर्मूला है, उस फॉर्मूले को लिख लेते हैं और देख लेंगे जो चाहिए होगा निकाल लेंगे। तो हमने कहा कि ई यूनियन एम क्या होता है? E plus M minus E intersection M. अब देखते हैं अपने पास क्या क्या है। अपने पास ई यूनियन एम है, है नाइन्टी। अपने पास ई है नहीं, वही तो निकालना है। अपने पास एम है नहीं, अपने पास ई इंटरसेक्शन एम है नहीं, है ई इंटरसेक्शन एम तो है दस। पर सवाल है कि एम कैसे निकालें। पर मेरा आपसे एक और सवाल है, क्या आपको ये कुछ नजर आ रहा है? ये क्या लिखा हुआ है नजर आ रहा है तो बताओ बेटा कमेंट्स में कि ये क्या लिखा हुआ है। क्या ये ओनली मैथ्स ने लिखा हुआ? मैथ्स बुलाया और उसमें से उनको हटा दिया जिनको इंग्लिश में, जिन्होंने इंग्लिश का पेपर दिया है, वही तो हटा है। तो कहीं ना कहीं ये ओनली मैथ्स से तो लिखा हुआ है। फॉर्मूला क्या था ओनली मैथ्स का बताओ मेरे को। एम इंटरसेक्शन ई डैश का फॉर्मूला क्या था? पीछे जाके देखो, भूल गए हो तो। इसका मतलब क्या था? M minus E intersection M. तो कुछ और करने की जरूरत ही क्या है? ये कितने हैं? सिक्सटी डाल दो। ये पूरी कहानी यही लिखी हुई है, this is M intersection E dash, यानी कि ई प्लस सिक्सटी। सर ये तो कॉम्प्लिकेटेड हो गया सर, ये कॉम्प्लिकेटेड है, बेटर Venn Diagram है, इसलिए तो बोला कि Venn Diagram से ट्राई करना। अब इसको Venn Diagram से करना बड़ा आसानी से हो जाएगा। देखना चाहते हो यहीं पे देख लो, खत्म हो जाएगा Venn Diagram से। ये वन टू थ्री हटा देता हूं मैं अब यहां से। अब बताओ मेरे को क्या है। मान लेते हैं ये था आपका मैथ्स वाला और ये था आपका इंग्लिश वाला। आपने कहा sir only math, only math वाले कितने थे? ओनली मैथ वाले थे सिक्सटी, यानी ये लोग हो गए आपके पास सिक्सटी। डन। अब आपको और क्या दे रखा है? इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन कितना दे रखा है? टेन। ये हो गया टेन, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, टोटल कितना है? हंड्रेड। तो ये कितना हो गया? ट्वेंटी। तो इंग्लिश वाले कितने हो गए? ट्वेंटी और टेन, थर्टी। तो Venn Diagram तो आसान है ही और हमेशा रहेगा। फॉर्मूले से जाओगे तो ऑब्जर्व करना पड़ेगा, ऑब्जर्व नहीं करोगे तो यहां से निकालना पड़ेगा। मर्जी आपकी क्या देखना चाहते हो। क्लियर? और एक नया फॉर्मूला भी सीखा है, इसको फॉर्मूला लिस्ट में ऐड कर सकते हो। नहीं करना चाहते हो तो ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन के बाद आपके पास ये भी है, ट्रिक भी है, डायरेक्ट भी है, देख लो कैसे पसंद।
अब एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं, यहाँ तक अगर आपने सीख लिया इसका आंसर हो गया फिर आपका इंग्लिश वाले थर्टी। आगे बढ़ते हैं, रिवाइंड करके देख लेना अगर कोई दिक्कत हो तो। फाइनल क्वेश्चन आज की क्लास का, और ये है एक्चुअली कैट मटेरियल, ऐसा सवाल आ सकता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, इसको ट्राई करो। मैं करने जा रहा हूं, और अब हम जानते हैं Venn Diagram बेटर है तो Venn Diagram से ही करेंगे, ठीक है। In a class of 80 students, roll number from 1 to 80, 1 से 80 सबका रोल नंबर है। Even number students opt for physics. Physics से कौन लोग हैं? इवन नंबर, यानी कि 2 4 6 8 चलते जा रहा है, राइट। अब मैं कैसे निकालूं, काउंट थोड़ी करूंगा, मेरे को निकालना है 80 तक, तो डायरेक्ट 80 को 2 से डिवाइड कर दो, उतने मल्टीपल्स आ जाएंगे। कितना हो गया 40। भाई 2 4 6 8 10 सीधा डिवाइड करो ना, 2 से 2 2 के गैप में चल रहे हो तो कितना आ गया 40। तो फिजिक्स वाले हो गए 40, यहां मत लिखना 40, मिलाकर 40 है तो physics wallah, हम physics wallah नहीं, ये फिजिक्स वाले बच्चे 40, राइट। अब number that are divisible by 5 और फॉर केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री के डिविजिबल निकालते हैं, राइट। तो केमिस्ट्री कैसे निकालूं भाई, अब नंबर तो 80 है, डिवाइड बाय कौन से, जो 5 से डिवाइड होते हैं, कितने हो गए 16, तो केमिस्ट्री वाले आ गए 16, बहुत बढ़िया। ये 40 हो गए, ये 16 हो गए। अब ये कौन से होंगे इंटरसेक्शन वाले? इंटरसेक्शन वाले ने मैथ्स फिजिक्स भी दिया और केमिस्ट्री भी। फिजिक्स के लिए वो 2 का मल्टीपल भी है, केमिस्ट्री के लिए वो 5 का मल्टीपल है। तो मुझे अगर फिजिक्स इंटरसेक्शन केमिस्ट्री निकालना है तो मुझे ये इवन नंबर भी यानी 2 का मल्टीपल चाहिए, केमिस्ट्री यानी कि 5 का मल्टीपल चाहिए, यानी इसको 10 का मल्टीपल होना पड़ेगा, तभी तो ये 2 और 5 दोनों का होगा। तो फिजिक्स इंटरसेक्शन केमिस्ट्री कितना हो गया भाई, 10 के मल्टीपल, 80 तक 10 के मल्टीपल डायरेक्ट निकाल लो, 80 बाय 10, या वैसे भी सोच सकते थे 8 हो गया शॉर्ट, बस अब तो सब निकाल लोगे। ये 40 है, ये 8 है, ये कितना हो गया 32, ये 16 है, ये 8 है, ये कितना हो गया 8, खत्म। कितने हो गए 32, 8, 40, 48, कितना हो गया 48। टोटल लोग कितने थे? टोटल लोग थे 80, 32, 8, 40, 48, 48 माइनस कर दो 80 में से कितना बचा 32। तो 32 ऐसे लोग हैं जिन्होंने कुछ नहीं दिया, जो बाहर बैठे हुए। टोटल तो 80 है ना भाई, सम तो 80 आना है। 32, 8, 40, 48, ये कितने बचे 32, खत्म करो। Number of students who close chose none, किसने कुछ नहीं दिया 32 ने, 32। बेटा यहाँ पे ऑप्शंस कुछ गड़बड़ है, इसको 39 नहीं 32 होगा और इसको टिक लगा, ठीक है। चलो मैं एक बार हट जाता हूँ, आप आराम से तसल्ली से देख लो।
तो बेटा आपने देखा कि Venn Diagram से क्वेश्चन कितनी आसानी से ख़त्म हो जाते हैं। तो मैं आपसे वापस से बोलूँगा कि हम Venn Diagram भी आना चाहिए और हमें दूसरा मेथड यानी कि फॉर्मूलेज भी आने चाहिए। तो फॉर्मूलाज वाली स्लाइड आपके पास यहाँ पर है, राइट। ये आपके फॉर्मूलाज वाले स्लाइड है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। मैं इसमें एक और ऐड कर देता हूँ, राइट, कि अगर आपको लगे तो आप इसको भी याद कर सकते हो। A intersection A dash intersection B dash, मतलब नन वाले लोग, कौन से वाले लोग? नन वाले लोग। इसको अगर निकालना है तो आप ऐसे निकाल सकते हो, टोटल माइनस आइदर वन वाले लोग, यानी कि ए यूनियन बी। तो टोटल में एटलीस्ट वन वाले आप निकाल दोगे तो ऑफकोर्स आपको नन वाले मिल जाएंगे, है ना। जो कम से कम एक खेल ही रहे हैं उनको बाहर कर दिया तो कौन मिला? जीरो वाले मिल गए, ठीक है। तो आप चाहो तो इस फॉर्मूले को भी लिख सकते हो। फिर साथ में आपके पास ये Venn Diagram की पूरी कहानी है, राइट। तो Venn Diagram से भी करे और फॉर्मूला से भी करे। तो guys that is it and that is Rahul Bathla signing off. You will make your ambitions into reality. बस सिर्फ इतना करना है कि आप ये फाउंडेशंस देख लो ताकि जो बेसिक्स हैं वो क्लियरिटी हो जाए। जो कुछ एडवांस क्वेश्चन है ये हम आगे बैचेस में भी लेंगे और बैचेस में इसके आगे से और एडवांस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कंटिन्यू होगी। पर यहाँ पर आपको एक बेसिक फाउंडेशन मिल जाएगी और जब वहाँ मिलेंगे तो मस्ती करेंगे। जब फाउंडेशंस आपको आते होंगे, मज़ेदार क्वेश्चंस करेंगे, लड़ेंगे उन सवालों से और सीखेंगे कि कैट हमारे साथ और क्या-क्या कर सकता है, ओमेट्स और क्या-क्या कर सकता है। तब तक के लिए पढ़ते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। Take care and bye bye.